रहे ओम रामम रामा नुजम शीताम भरतम भरता नुजम सुग्रीवं बायु सुनुचा प्रणमामि पुनह पुनह उपस्थिताह समेपी विद्वांसह स्रोतारह चात्राह गत दिवशे रविवाशरे आवस्य के कारियवसात पाठाह नई वसंजाताह अध्याहं पुनहा भवताम समेशां पुरुतह बाक्य पदियस ब्रम्हकांडम पाठाहितुम उपस्थितोष्मी यथा भवंतह जानंती यद बाक्य पदिये ब्रम्हकांडे यद प्रकरणम इदानीम परचलती यस्च विशयहास्ती सह तत प्रकरणम सच विशयहा अयंबरतते यद सूक्षमाती सूक्षमे वस्तुनाम ज्यानम एशां भवती तेशां पारश्वे कीद्रिशम सामर्थयम तन्निष्ठम कीद्रिशम सामर्थयम अस्ती एन सामर्थेन सूक्षमात्मी सूक्षम अतिंद्रियानाम पी वस्तुनाम ज्यानम भवती यथा लोके अतिंद्रियानी वस्तूनी संती तद्वदेव धर्मः अपी एकहा अतिंद्रियाह विशयहा धर्मः अपी अतिंद्रियाह एव यदि अन्यस्य सूक्ष्मवस्तुनह ज्यानं एन सामर्थेन भवती तेनईव सामर्थेन अतिंद्रियस धर्मस्यापी ज्यानं भवितुं सकनोती एवं रित्या निसकर्षह इदमेव आगच्छती यद धर्मस्य प्रत्यक्षात्मकं ज्यानं केनापी इंद्रियेन अथवा अनुमानेन वा न कर्तुं सकनुमहा तत्रक कारिका वर्तते प्रत्यक्षानुमानंच व्यती क्रम्य व्यवस्थिताह रक्षह पित्रि पिशाचानाम करमान्ताह एव सिध्धयह तात्परियमिदमस्ती यद ए मायाविनह संती एच स्वरगवासिनह पितरह संती तेसा ते मायाविनह ते पितरह सूक्षमाती सूक्षम वस्थु पस्यंती अतींद्रियमपि वस्थु पस्यंती ते मायाविनह ते पितरह तत्रकारणंकि मस्ती अथवा यद सूक्ष्म बस्तु मायाविनह पस्यंती पितरस्च पस्यंती तत्र कीद्रिशी अलोकिकी सक्तिही कीद्रिशं अलोकिकं सामर्थ्यं तेशां पारश्वयस्ती एन सामर्थेन। मायाविनह पित्रिलोक वासिनह पितरह तद अतींद्रियं बस्तु पस्यंती तत्स्येव उत्तरं ददाती आचारियह भर्तिहरिही यद अस्तितेशां पारश्वयत ताद्रिशं सामर्थ्यं तस्य सामर्थस्यो उत्पादहा तस्य सामर्थस्यो पादनं उत्पत्तिही कथं भ प्रत्यक्षम् अनुमानंच व्यतिक्रम्य व्यवस्थिताह रक्षम् मायावी राक्षसाह मायाविनह पितरह स्वर्ग वासिनह एवं सति करमान्तात मायाविनाम पारश्वे स्वर्ग पित्रिलोक वासिनाम पित्रिनाम पारश्वे अतिंद्रियम वस्तु दर्सनस्य यद सामर्थयम तच्च सामर्थयम कुतह प्राप्तम तच सामर्थयम तैही तत्र करमानता हा अर्थात करमानता हित्य सेधन्तात्परियम यद करम परिपाकाह अथवा अनुष्ठान जन्य अद्रिष्ट निमित्ताह अथवा पुन्य पाप करम अद्रिष्ट परिणामाह एव परिणाम वसादेव ताद्रिशम सामर्थयम तेशाम पार्षवे जातम एन सामर्थेन सिध् सुख्षमाती-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति-सुख्षमाति- यद लौकिक प्रत्यक्षं तच्च लौकिक प्रत्यक्षं तेसाम अनुमितिंच अनुमितिम व्यतिक्रम्य व्यतरिच्चे व व्यवस्थिताह निश्चिताह संति अर्थात ए पितरह संति ए मायाविनह संति तेसाम यद अतिंद्रिय वस्थुनाम ज्ञानं भवती तस्य ज्ञानस्य कारणं तस्य यद ज्ञानं तत्तु अलौकिक प्रत्यक्षं इस्थूल वस्थुनाम यद ज्ञानं श्माकं भवती तत्तु लौकिक प्रत्यक्षं किन्तु अतिंद्रिय वस्थुनाम यद ज्ञानं भवती तत्तु अलौकिक प्रत्यक्षं अताह मायाविनह पित्रिलोक वासिनह पितरह तेसाम पारश्व यद सामर्थ्यम तेन सामर्थेन अलोकिकप प्रत्यक्षम भवति तेसाम चिन्त यन्तु यद साम पारश्व ताद्रिशं सामर्थ्यम अस्ति चेत ते असमाकम रिशयह तपू पूताह तेसाम ताद्रिशं सामर्थ्यम कथम नभविश्यति अताह तेसाम अपिपारश्व ताद्रिशं सामर्थ्यम भवति तात्परियमिदमस्ति यद यथा रक्षह अर्थात मायावी पित्रि प्रभ्रति नाम जनानाम सूक्षम दर्षन रूपाह सिद्धयह द्रिष्ट सामग्री जन्य प्रत्यक्षा नुमानमिती प्रमति द्वय भिन्ना एववरतते केंतु अद्रिष्ट सक्ति जन्य अलोकिक प्रत्यक्ष रूपाह एव इती सरवैही सुईक्रताहा तात्परियम इदमस्ति एद काचित अद्रिष्ट सक्ति ही विद्यते पित्रिलोक वासिनाम पित्रिणाम पारश्वे मायाविनांच पारश्वे अस्ति काचित अद्रिष्ट सक्ति ही यया अद्रिष्ट सक्तिया तैहि सूक्षमाति सूक्षम वस्तुनाम प्रत्यक्षात्मकं ज्ञानम जायते तदवदेव रिशी नामपि पारस्वे सूक्षम व्यवहित विप्रक्रिष्ट दर्षनम यद लोकिक सामग्रि व्यतरिक्त पुण्य अद्रिष्ट सक्ति जन्यम अथवा योगानुष्ठान जन्यम वा या सक्ति उत्पध्यते अद्रिष्टात्मकं कीम्शित सामर्थ्यंच जायते तया सक्त्यईव तेन सामर्थे नईव असमाकम रिशयह अतींदृयम बस्तुनि पश्यनती तच्चा दर्शनम साक्षात कारात्म कमेव पित्रिलोक वासिनाम पित्रिनाम अथवा पित्रिलोक वासिनह ए पितरह संती ते यदा सूक्षमाती सूक्षम वस्तूनी पस्यनती तस्य यत प्रत्यक्षात्मकं ज्यानम अद्रिष्ट सक्त्या जायते तत्तु साक्षात कारात्मकमेव ज्यानम तद ज्यानम प्रमित्यात्मकं ज्यानम नास्ती तेसाम अनुमानम नभवती नही तैही अनुमानेन प्रत्यक्षात्मकं ज्ञानं क्रियते यतहा पातंजले सूत्रे योग सूत्रे सूत्रत्रयमागतम एशु सूत्रेशु इदम प्रतिपाधितमस्ती यद तत सामर्थ्यात ताद्रिशं सामर्थ्यं कुतहा अगच्छती एन सामर्थे न अतीं द्रियस्य वस्तुनह ज्ञानम भवती सूत्रमस्ती एद धारणा ध्यान विभूति पादे इमानी सूत्रानिशंती धारणा ध्यान समाधित त्रयस्य मिलितस्य एक धेया लंबनिष्थित रूपस्य सैयमस्य अर्थात फलम किम फलमस्ती सूत्रम वर्थते परिणामत्रयसयमात अतीत अनागतक ज्यानम इदम सूत्रमस्ती परिणामत्रयसयमात अतीत अनागतक ज्यानम सूत्रयस्मिन अतीत अग्यानम अपियागतम अनागतक ज्यानम अर्थात भविश्यत कालिकं ज्यानम रिशी नाम अतीतक ज्ञानाम अपिवरतते रिशी नाम भविष्यत कालिकं ज्ञानाम अपिवरतते त इदम सामर्थ्यम कुतह तैहि प्राप्तम तस्य कारणम प्रतिपाधितम यद परिणामत्रय सैन्यमात परिणामत्रय सैन्यम सैधन्ताट्परियम धारणा ध्यान समाधिहि धारणास्ती देशबंधह चित्तस्य धारणा तत्रप्रत्ययक तानता ध्यानम पुनह ततहस तदनंतरं समाधिहिती तो यदा देश बंधस्य चित्तस्य धारणा यदा चित्तम वरतते तच्च चित्तम यदा एकस्मिनस्थाने निश्चितम भवती एवं भूतम निश्चितम भवती यदा यस्मिनस्थाने तस्य न्यासह जाता हा यस्मिनस्थाने तस्य काग्रता जाता तद वस्तु व्यतरित तस्य अन्यस्य वस्तु नह ज्यानन नभवती तदानीं तनकाले इदमे यमेव भवती धारणा देश बंधस्य चित्तस्य धारण देश बंधाह एकस्मिन देशे बंधाह अर्थात स्थापनम कस्य स्थापनम चित्तस्य स्थापनम तो यदा चित्तम एकस्मिन स्थाने इस्थितम भवती तदस्थान व्यतरिक्तस्य अन्यस्य च ज्ञानम न भवती एवं भवती धारणा चित्तस्य धारणा इती पुनह ध्यानम तो ध्यान विशय आगतम तत्र प्रत्य एक तानता ध्यानम प्रत्य एक तानता अर्थाद विस्ता रहा तानता अर्थाद विस्ता रहा प्रत्य एह ज्यानम एकस्य ज्यानस्य विस्ता रहा अर्थाद यस्मिन देशे यस्मिन चवस्तुनी अथवा यस्मिन ध धे धारणा जाता यस्मिन धे चित्तस एका ग्रता अभवत एवम अपिवक्तम सक्नमाहा यद यस्मिन धे वस्तुनी चित्तस एका ग्रता अभवत तस्याह एका ग्रतायाह एव एका ग्रता विशायकस ज्यानस्यव विस्तारह भवति पानता भवति तो यस्मिन स्थाने यस्मिन वस्तुनी वा चित्तस्य इस्थिति ही चित्तम इस्थितन जातम तस्याइव ज्यानस्य क्रमेन तार तम्वेन विस्तारह तनु विस्तारह भवति अरथाद अविच्छन रूपेन तद धेय वस्तुनह एव चित्ते ज्ञानम भवती धेय वस्तुनह अतरिक तश्य अन्यस पदार्थस अन्यस वस्तुनह द्रभ्यस वा ज्ञानम नभवती तद भवती किम धारणा तद भवति ध्यानं अनंतरंच समाधिर आगता तो समाधिर भावनं एवं सति यदा धारणा ध्यान समाधिशू सैयमह भवति त्रयम एकत्र सैयमात त्रयम पदेन धारणा ध्यान समाधिशू यदा सैयमह भवति नियंत्रणं भवति तदा अतीतक ज्ञानम अपिभवती अनागतक ज्ञानम अपिभवती एवं यह रिशिह वर्तते तस्य संयमह धारना ध्यान समाधिसुच वर्तते तेसाम ज्ञानाम अतीतक ज्ञानम अपिभवती अनागतक ज्ञानम अपिभवती अथच अतींद्रियस्य वस्तुनः अपिज्ञानम भवती एव मेव द्वतीयम सुत्रमस्ती यद सवदार्थ प्रत्ययानाम इतरेतराध्यासात इतरेतराध्यास संकरहा तद प्रविभवाग संयमात सरभभूत रुत ज्ञानम तो सरभभूत रुत ज्ञानम समेशाम प्राणिनाम यह उच्चरितह यह सब्दहा सरवई ही प्राणि भी ही उच्चरितह यह सब्दहा तस्य सवदस्य ज्ञानम भवती कदा ज्ञानम भवती यदा सवदार्थ प्रत्ययानाम इतरेतराध्यात संकरह तद प्रविभाग संयमात यदा भिभाग संयमह सवदार्थ प्रत्ययानाम इतरेतराध्यासह तद अध्यास कारणात यत संकरह तस्यमिन संकरिच यदा संयमह तद समेशाम प्राणिनाम यह सब्दहा यह सरवईही प्राणिविही यह सब्दह उच्चारियते तस्य सवदस्य ज्ञानम भवती एवमेव तरतियम सुत्रमस्थी प्रत्ययस्य परचित्य ज्ञानम भवताम चेतसी कह विचारह वर्तते तान विचारान पी वयं ज्यातुम सक्नुमह तान विचारान पी रिशयह जानन्ती कथम जानन्ती परचिय परचिय परचिमिन चेतसी यह एविचाराह वर्तते परच्मिन चेतसी यद ज्यानम भरतते तद ज्यानम रिशयह कथम जानन्ती तद विशय उक्तम परचित्य ज्यानम परत्ययो नां ज्यानम तो यदा ज्याने सैयमह तद अपरच्मिन अंता करणे यद ज्यानम तस्य ज्यानस्य पी रिशयह रिशीनाम तद ज्यानम अपी भवती एव मेव सूक्ष्म वस्तु नह ज्यानम कथम भवती रिशीनाम तद विशय उक्तम प्रवर्त्य आलोकन न्यासात सूक्ष्म व्यवहित विप्रकृष्टा नाम अरथात विवहिते यद वर्तते अथचा यदवस्तु सूक्ष्म doin वर्तते अथचा यदवस्तु दूरं वर्तते ते शाम समेसाम वस्तु नाम समेसाम प्रवपदार्था नाम ज्यानम भवती कारणंकिम ततत्र योग वार्तिके उपपाधितम यद पुरुशेशु या ज्योतिस्मतिही बुद्धिही उत्पन्ना भवती तया बुद्ध्य मनसह साक्षात कारभवती अधच यहा आलो कहा अंता करणे प्रकासते यहा आलो कहा हरदी प्रकासते तेन आलो केन योगी ये योगी नहसंति ते अतिंद्रियम अपिवस्तु जानन्ति अतच विप्रक्रिष्टम अपिवस्तु जानन्ति यद वस्तु दूरंति श्ठति तद वस्तु विसेपि जानन्ति अतीत अनागत ज्यानम अपि तेशाम भवती एवम रीत्या तेशाम रिशीनाम इदं ज्यानम यद सूत्र चतु पंचसूत्रे वा आगतं योग सूत्रे यस प्रतिपाद नंकरतमस्ती तत्तु ज्ञानन नकदापि आनुमानिकमस्ती नवा सामान्य प्रत्यक्षात्मकं विद्यते दृष्ट विशैकम अपिताद ज्ञानम नास्ती एवं रीत्या प्रकरते किमस्ती एद धर्महा सूक्ष मवस्तु बरतते धर्मश्य प्रत्यक्षात्मकं ज्ञानम यथा लोके इसथूल भूत पदार्थस ज्ञानम चक्छुरेंद्रियेन भवती तथा धरमस ज्ञानम चक्छुरेंद्रियेन नभवितुमरहती तस्य धरमस ज्ञानम दर्सनांतरियाहा अनुमानेन कुरवंती तस्य इव निराकरणं करोती आचारिय भरत्रिहरही यद धरमस ज्ञानम अनुमानेन नभवितुमरहती यतोही यदि धरमस्य ज्ञानम अनुमानेन संभवतिचेत तदा किमर्थम योगशूत्रे अतीत अनागतक ज्ञानयोह साधनम उपपाधितम परिणामत्रय सैयमह इती एवम रीत्या तत्र नव्याप्तिक ग्रहा व्याप्तिक ग्रहा भावात अनुमानम नभवितुम शकनोती एवम सती निसकर्ष रूपेण इदम बक्तुम शकनुमह यद सैयमस्य यद फलं यद अतीत अनागतक ज्ञानस्य सरव भूत रुत ज्ञानस्य परचित ज्ञानस्य सुक्षम ब्यवहित बिप्रक्रिष्ट ज्ञानस्य चा सरवस्य साक्षात कारत्तम स्पष्टमेव उक्तम महर्षी व्यासेण योगसूत्र कारेण एवं सती सत्व प्रकर्षे सत्व गुनस्य यदा प्रकर्षभवती सत्व गुनस्य यदा आधिक्यम भवती तदा निरावरण मनशह अर्थात यदा सत्व गुनस्य प्रकर्षः तदा मनसह यदा आवरणम तस्य आवरणस्य निवरत्तिर भवती अयदाच आवरणस्य निवरत्तिही तदा आत्मनह आत्म प्रकासह तदा भवती आत्म प्रकासह पंच दसी नाम के ग्रंथेपी अयम विशयह प्रतिपाधितह वरतते तत्र उक्तम यद पंच कोशाह संती पंच कोशाई आबृत श्वातमा विश्मृत्या संस्रतिम ब्रजेत तत्र उक्तम वरतते अर्थात ये पंच कोशाह संती अन्नमय कोशह प्राणमय कोशह ज्यानमय कोशह इत्यादी ये पंच कोशाह संती तैही पंच कोशाई ही आबृतमा विश्मृत वरतते आख्षादित वरतते यदा पंच कोशानां ज्यानम भवती तदा तैह कोशाई आप्रितह यह आत्मा सह आत्मा प्रथक भवती अथचा यदाच प्रथक भूतह भवती आत्मा तदा तस्य आत्मनह ज्यानम आत्मज्याने सती आत्मनह साक्षातकारानंतरं मोक्षप्राप्तिरिती प्रतिपाधितं एतेन किमागतं यदा वास्तविक ज्यानस्य प्रतिवंध कहा आवरणं एव भवती वास्तविक ज्यानस्य प्रतिवंध कत्वं आवरणे एवती श्ठति यदा तस्य आवरणस्य निवरत्ति ही जायते तदा तैहि आवरणैहि आवरितह यदावरितं जद वास्तविकं ज्यानम तद वास्तविकस्य ज्यानस्य अनुफू तिर जायते तदेव कत्थयती यदा यह आवरणते सांखरित्या यह आवरणते सह आवरितह केन आवरितह सह आवरितह तरी तमशा आवरितह यह आत्मा तस्य आत्मनह यह तस्य तस्य तमशा निवरत्तिही तस्य तमू निवरत्तिह कदा भवती यदा सत्व गुनस्य प्रकरशा भवती सत्व गुण प्रकरश अनन्तरम आत्मनह यद आवरनम तस्यावरनस्य निव्रत्तिही तदा आत्मनह प्रकासहा आत्मनह यह प्रकासहा सह तस्य सर्व व्यापित्वेन आत्मनहा यह प्रकासह तस्य सर्वव्यापित्वेनो सूख्षमव्यवतादि विशयेसु विन्यासे पिसाक्षात्कारह जायते एवो यथा इंद्रिय विन्यासे घटादेहे साक्षात्कारह एवं सती रक्षः पित्रि पिसाचादी नाम सूख्षमव्यवहित दूर विशय दरसनस्य रिशीनांच प्रातिभग्यानस्य रिशीनाम जद ज्यानम तद प्रातिभग्यानम तस्य करम विपाक अद्रिष्ट सक्ति जन्यत्वात तस्य करम विपाक अद्रिष्ट सक्ति जन्यत्वेन द्रिष्ट व्यक्तरिक्त सामग्री जन्यत्वेपी अलोकिक प्रत्यक्ष रूपत्वे रूपत्व पपत्तव नक्किमपी प्रतिवंधकम एवं सती रिशी नाम जद अलोकिकम प्रत्यक्ष न् तत्तु अद्रिष्ट सक्त्या एवभवती अतहा धर्महापी अतींद्रियम अतींद्रियस्य धर्मस्यापी प्रत्यक्षात्मकं ज्यानम रिशी नाम अद्रिष्ट सक्त्या जायते एव अतहा तद ज्यानायो पुनह अनुमानस्य आवश्यकता नास्तीती इदमेव अस्याहा कारिकायाहा तात्परियम वरततेंद्रियम इदानीम पूर्वकारिकायां रिशी नाम यद सामर्थ्यम वरतते सामर्थ्यंच प्रतिपाधितं यद परिणामत्रय सैयमात अतीत अनागत ज्यानम भवती प्रत्ययस परचित ज्यानम भवती सैयम रूपस्य फलस्य सैयमस्य सैयमस्य फलमेव बरतते अतीत अनागत ज्यानम सर्वभूतरुत ज्यानम परचित ज्यानम इत्यादी किन्त वस्तु तह अस्य ज्ञानस्य उत्पत्तिर कथम भवती कथम भवती अस्य ज्ञानस्य उत्पत्तिही तदा कथयती यद आविर भूत प्रकासानाम अनुपद्रुत चेत साम अतीत अनागत ज्ञानम प्रत्यक्षान नविशिष्यते रिशी नाम यद अतीत अनागतक ज्ञानम बरतते तद ज्ञानम प्रत्यक्ष वेतरिक्तं ज्ञानम नास्ती असमाकं करते तद ज्यानम अतीतात्मकं अनागतात्मकं चभवितु मरहती परंच रिशीनां करते कि मपी ज्यानम अतीतात्मकं अनागतात्मकं नास्ती सरव मपी ज्यानम प्रत्यक्षात्मकं एव बरतते रिशयाह के भवंती तरी रिशिनामेव लक्षनां करतम बरतते आविरभूत प्रकासानाम अनुपद्रुत चेत सामिती भवतु कारिकायाह तात्वरियं की मस्तीतितु कथैस्यामेव किन्तु ततह पूरुबं अवस्यमेव एकह विशयाह ज्यातब्याह एन विशयेन अस्याह कारिकायाह यत तात्परियं बक्तु मिख्षती अस्याह अनया कारिकया यह विशयाह प्रतिपादैतु मिख्षती यम विशयम प्रतिपादैतु मिख्षती वर्त्रिहरिह तस्य विशयस्य सम्य ज्ञानम भवितु मरहती अथवा वर्त्री हरेह किन्तात परियमिती तत्तात परियस ज्ञानम अवस्यमेव भवितुम् सकनोती तत्र न्याय दर्शनस्यम सिध्धान तह यद उत्पत्तेह पूरवं कस्यापी सांसारिक वस्तुनहां कस्यापी पदार्थस्य केनापी रूपेन सत्ता नभवती उत्पत्तेह पूरवं अर्थात सरगात प्राग यावंतह पी सांसारिकाह पदार्थाह तेसां पदार्था नाम सत्ता केनापी रूपेन नभवती अताह ते भवंती निरुपाख्याह ते सांक्रते एका सब्दाह प्रिकताह निरुपाख्याह इती निरुपाख्याह से निरात्मकाह निरुपाख्याह इती इतामे वतात्परियम तनमते यताह उत्पत्ये पूरवं कस्यापी सांसारिकाह पदार्था से इस्थितिही नही केनापी रूपेन भवती किन्तु कारण सामग्र्याह सन्निधानात ते सांपदार्थानाम उत्पत्ति ही अयमेव भवती असत कार्यवादह उत्पत्ति पक्छस्च अस्मिन पक्छे चिंतयन्तु एसाम मते सरगात प्राक कस्यापी पदार्थस्य सत्ता नास्ती कस्यापी पदार्थस्य सत्ता एव नभवती अताह एव निरुपाख्या अतेव निरात्मकह किन्तु ज्ञानम तनमते एव ज्ञानम सरवदा आ विशय त्वेनईव भासते कदापी ज्ञानम निरविशय नभवती एतो ही ज्ञानम तनमते गुणहा गुणहा सरवदा गुणिया श्रितह एव कुव्त जॹो एवम रित्या यदि तनमते उत्पतेह प्राक सरगात प्राक कश्यापी पदार्थस्य सत्ता एवनास्ती तदा ज्ञानस आस्रयः नक्किमप ज्ञानस्य आस्रयः कस्चन पिनभवितुम सकनोती तनमते एव मेव प्रलयानंतरम पियदी कस्यचिद वस्तुन हसत्तान भवति चेत तदा अनागतम अपि ज्ञानम आस्त्रय रहितं एव म सती उत्पत्ति वादिनाम मते उत्पत्ति वादिनाम नईयाईका नाम मते उत्पत्ते हे प्राग ज्ञानम आस्त्रय रहितं आस्त्रय हीनम तदनंतरम पियर्थाज बिनासानंतरम पि ज्ञानम आस्त्रय रहितं भवति अतेव निरात्मकह, निरुपाख्यह, निश्वभावह, इदं ज्ञान भवती अद्रिष्ट बतात अनियत कारण सकते हे परिग्रहा ज्ञानम नहिके नापी अनुमाने नभवितुम रहती तनमते अनुमानं त्रिविधं पूर्भवत, शेसवत, सामान्यतो द्रिष्ट इती भेदातो त्रिविधं अनुमानं आख्यातं तत्र पूर्भवत इत्य सकिन्तात्परियम पूर्भम कारणम अस्य अस्तीति पूर्भवत अरथात कारणम द्रिष्टवा अना गतस्य कारियस्य अनुमानं भवती यत्र पूर्भवत अनुमानं भवतते तत्र तेन अनुमानेन अना गतस्य कारियस्य अनुमानं भवती पूनस्य तत्तेन कारियन तस्मिन कारणे तत कारियोत पादकता रूपाया सक्ति ही तस्याह सक्तेश्य अनुमानं भवती यत्र जलधरम द्रिष्ट्वा वरिष्टेह अनुमानं चिन्त यन्तु इदानीम वरिष्टेह उत्पत्ति ही न जाता कारियमस्ति वरिष्टि ही साचक कारियरूपा वरिष्टि ही इदानी न जाता किन्तु तस्याह वरिष्टेह यद कारणम तत कारणम मेगह तदानीन तनकाले वर्तते अता पूर्वं कारणम अस्यस्तिति कारणम पूर्वता विद्यते तत कारणम द्रिष्ट्वा अनागता या वरिष्टिही तस्याह वरिष्टेह अनुमानं भवती एवं भवती पूर्ववत अनुमानं पूनस्य कारियम द्रिष्ट्वा यदा कारियम आगतं तत कारियम द्रिष्ट्वा तत कारियोत पाधकं यत कारणम वर्तते तत अनुकूल कारणस्य कल्पना क्रियते अथवा अनुमानं क्रियते एवं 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 इवं इवं इदम भवती पूर्ववत द्वतीयंच भवती सेसवत इति सेसवत इत्यस्य इदम सेसह अस्यस्तीति सेसवत तो सेसह अस्यस्तीति सेसवत इति वितुपत्ति रित्या कारियम द्रिष्ट्वा कारणस्य अनुमानं भवती सामानने तो द्रिष्ट यद अनुमानम वरतते सामानने तो द्रिष्टम यद अनुमानम अस्ती तेन अनुमानें तु वन्हि धूमयो हो अस्थले धूमम द्रिष्टवा अधृष्टस्य वन्हेह अनुमानम अत्रचिंत यंतु किम धरमस्य अनुमानम केनापी अनुमानेन भवितुम सकनोति नवा धरमस्य अनुमानम केनापी अनुमानेन भवितुम सकनोति पूर्भवत अनुमानेन अथचा सेषवत अनुमानेन सामान तो द्रिष्टा अनुमानेन यतोई पूर्ववत अनुमान सक्किन तात्परियम पूर्वम कारणम अस्तीती तत कारणम द्रिष्ट्वा कार्यस्य अनुमानम पुना कारियेन तद उत्पत कारियेन तदनु कूला या कारनात्विका सक्तिही तस्याह सक्तेह अनुमानम्भवती परंचा यदी उत्पत्थेह पूर्वम् कस्यापी पदार थस्य निश्चयह एवनास्ति कस्यापी पदार थस्यिस्थितिरेवनास्ति तस्या आस्रयह एवना कस्चन विद्यते तदा निरास्त्रयस्य व्याप्तिक ज्ञानम न भवितुम रहती व्याप्तिक ज्ञाना भावात कथम अनुमानम भवितुम शक्नोती धर्म विशय ताद्रिशी एव इस्थितिही अतहा धर्मस्य अनुमानम कदापिन भवितुम शक्नोती इती एकह विशाय हवर्तते द्वतियम यदी तदेव आचारिय वर्तिहरी ही कथयती यद धर्मस ज्यानम केसाम जनानाम भवती तदा कथयती आविर भूत प्रकासानाम तपस चरनात उदरिक्त सत्वालोक प्रकरशानाम रिशी नाम यद ज्यानम भरतते तद ज्यानम प्रत्यक्षात्मकं धर्म विशाय कमिती तरी प्रकासस्य उद भवह कष्यापी जनस्य चेतसी सरबब्यापी नह प्रकासस्य उद भवह कथं भवती तद कथयती अनुपद्रुत चेतसाम अनुपद्रुत चेतसामित्यसिदम तात्परियम यद विसय वासना जनित मालिन दोश रहितह यह जनहा विशय भासना जन्य मालिन्य दोश रहितह भवती विशय भासना जन्य मालिन्य दोश नास्ती तेसाम अंतह करणे प्रकासस्य आविरभावः भवती ज्ञान रूपस्य प्रकासस्य सर्व व्यापिनह ज्ञान रूपस्य प्रकासस्य आविरभावः भवती ते नईव ज्ञाने नो आविर भूत प्रकासे नो अतीत अज्ञानम अनागत अज्ञानम अथचा अतींद्रियस्य वस्तुनह ज्ञानम भवती आविर भूत प्रकासानाम महर्शी नाम आविर भूत प्रकास काह के संती महर्षयह संती ए महर्षयह बस्तुतह ते एव महर्षयह एसान चेतसी प्रकासस्य आविर भूतह जाता हा। अनुपद्रवववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव रूपस्य प्रकासष्य आविरभावा ते नही व ज्नेन ते जणाह आगतक ज्नाम अनागतक ज्नाम आगतम अनागतम अधचा अतिंद्रियम जानन्ती तात्परियम इदंबर्तते इयद गुनाह त्रयो गुनाह भवंती सांखनय त्रयो गुनाह सत्व रज सत्वम रजह तमह इती योगेन किम भवती देश बंधस्य चित्तस्य धारणा यदा धारणा क्रियते एक तदा तया धारणया भवती किम यद तपशा रजह तमशी अरदात रजह यत ज्यानम रजसंग्यकं यत ज्यानम तस्य तयोह ज्यानयोह निवर्तिही बिनासह भवती इतिन कथयामी यतोही सांखनय कार्णम अपिनित्यम कार्यम अपिनित्यम अतह तपशा योगेन वा रजतमशोह ज्यानयोह निवर्तिह भवती अयदाच रजतमशोह ज्यानयोह अंतरहितत्तं जातं अंतरहिततं जातं रजाह तमसोस्च यदा अंतरहिततन जातं तदा सत्व गुनस्य प्रादुर भावह भवती तस्मिन चित्ते तस्मिन चेतसी सत्व गुनस्य प्रादुर भावह अ यदाच सत्व गुनस्य प्रादुर भावह तदा किम भवती यदा पंच क्लेशाह भवंति तनमते अविद्या, अस्मिता, राग, दोयस, अभिनिवेश इमे भवंति पंचकले साह। निवरतिर भवति निवरति ही जायते। कारणंकि मस्ति मोहा तमहा रागस्य कारणंस्ति रजह एवम सती इमे पंचकलेसाह एव प्रतिवंधकाह भवंति आत्मनी सत्व गुनप्रादुर भावस्य आत्मनी सत्व गुनप्रादुर भावस्य आत्मनी सत्व गुनप्रादुर भावा आत्मनी विध्यते सत्व तस्य विद्यमानत्य पी, सत्व गुनस्य आत्मनी विद्यमानत्य पी, तस्य प्रादुर भावन भवती, तस्य प्राकट्यन भवती, यतो हित्तस्य प्राकट्यस्य प्रतिवंधकाह संती इमे पंचक्लेशाह। यदा एतेसाम पंचक्लेसानाम निवर्तिही पंचक्लेस निवर्त्यनंतरम आत्मनी सत्व गुनस्य आविरभावः अयदाच सत्व गुनस्य आविरभावः तदानींतनकाले अंतकरणं विशुद्धांतकरणं भवति यदाच विशुद्धांतकरणं तेन अंतकरणेन सरव व्यापित्वेन यदंतकरणं यद ज्यानं तेन ज्यानेन देशकृतं कालकृतं वस्तुक्रतंच त्रिवधमपी यद परिच्छेदकं तस्य परिच्छेद कस्य चा निवरत्ति ही देशकृतम कालकृतंच अथच वस्तुकृतम तो देशकृतम परिच्छेद कह प्रतिवंध कह कदाचित कालकृतम परिच्छेद कत्वम कदाचित वस्तुकृतम परिच्छेद कत्वम तदा पुल्ण्यापुंड कर्म फलानाम उतपत्तिही आविरभावः एवंसति भुक्तम भवांतरेशुच भोक्षमानम अधच सूक्षमम अतींद्रियम सरवम अपिवस्तु साक्षातकारम कुरवंति तथा भूताहा महरशयहा एवंसति ततत करमनाम सूक्षमाम ततत सकल जनकता सक्तिम कारनेशु कार्य जनकता सक्तिंच संपस्यमानाह प्रवरत्ति निवरत्ति उपदेश परमं परम आगमं इश्मरंति असमाकं रिशयह यथा यासका चारियन उक्तम यद साक्षात कृत धरमानाह रिशयह बभूवु हो साक्षात कृत धरमानाह तो साक्षात कृत धरमानाह ए रिशयह तेशु रिशिशु अन्तह करने सत्व गुनस्य उदरेकात सर्वभ्यापकस्य ज्ञानस्य प्रकासस्य वा आविरभाव भवति के रिशयह अवरेभ्याह असाक्षात कृत धरमभ्या उपदेशेन मंतरान संप्राद हुenza इति रिशिदर्शनात अतेवत्र अतेव एवं भूतानाम रिशिणाम अतीत अनागत ज्यानम प्रत्यक्ष ज्यानात भिन्नम नभवती अताह रिशिणाम सरबम पिज्यानम प्रत्यक्षात्मकम एव भवती प्रत्यक्ष भिन्नम एकम पिज्यानम नभवती अत्स्य प्रतिपाद नस्य तात्परियम एव इदम वरतते यद साक्षात क्रत धरमानह एरिशयह भवूँ हूँ ते परापरावरग्याह सरबधरम अभ्याह उपदेशेन मंत्रान संप्रादु हूँ मंत्रान उक्तवंतह ते रिशयह एवं भूताह एरिशयह भवंती तेसा मंत्र करने यद ज्ञानम वरतते तच ज्ञानम सरबभ्यापकं ज्ञानमस्ती अर्थात किमपि ज्ञानम तेसांक्रते अतीतात्मकं अनागतात्तकं नभवती नहि मात्र अयम सिद्धान तह योग सूत्र स्यव प्रशोद रादीन यथो पदिश्टम इत्यस्मिन सूत्रे भगवता भासकारेन उक्तम यद एत्यस्मिन आर्यावरते आरिय निवासे एवरम्हनाहा कुमभी धान्याहा अलोलुपाहा अग्रियमान कारणाहा किंचि दंतरेन कस्यास्यद विद्यायाहा परंगताहा तत्रभवंताह सिष्टाहा एवं भूताहा एशिष्टाह भवंती ते एव रिशयाहा एतो ही इमे इमानी सरवानी विशेशनानी रिशीशु एव संगटितानी भवंती आरिया वर्ते आरिया निमासे ए ब्राम्मना ते कुंभी धान्या हां अर्थात धन विशेनी तृष्णा नभवती तेश साम अलोलुपाहा अलोलुपाहरधात लोलुपता नवरतते धनसैक्षा नवरतते अग्रिहमान कारणाहा अग्रिहमान कारणाहा कस्यासित विद्यायाह पारंगताहा धर्म विद्यायाह ध्यात्म विद्यायाह पारंगताहा एवमरित्या ते विद्यावंता संती संती ते विद्यावंता हित्यस्य कारणं इसित्रयस्य निवरत्तिही तिस्त्रह त्रिष्णाह भवंती तिस्त्रिनाम पित्रिष्णानाम नि निवर्ति रस्ति निवर्ति जाता ते त्रिष्णा रहिताह भवंती। यया अद्रिष्टा सक्त्य ते रिशयह अतीत अज्ञानम ते साम्रिशीनाम यथा अतीत अज्ञानम भवती तथा अनागत अज्ञानम भवती। नहीं सूक्ष्म बस्तु नवायस्थोल बस्तु उभयोह बस्तुनोह श्रमान रूपेण ते साम्रत्यक्षात्मकं ज्ञानम भवती। चरक संगितायाम पी सिष्टस्य परिभासा क्रता वरतते तत्र उक्तम आप्तस्तावत। के भवंति आपताहा तरजस्तमोभ्याम निर्मुकतत्वात। रजस्तमोभ्याम निर्मुकताहा तपो ज्ञान वलेन ए एशाम त्रिकालं अमलं ज्ञानम अभ्याहतं सदा। आपताहा शिष्टाहा विभुद्धाहा ते ते सांभाक्यम संसयं सत्यं वक्षेंति ते कस्मात असत्यं नीर्जस्तमाहा ये ते न किम प्रतिपाधितं। एतेन इदमेवप् प्रतिपाधितं बरतते यद रजोतमाभ्याम निर्मुकताहा अतहा निर्मुकताहा विशेषेन मुकताहा अर्था तेसां रजो गुनस प्रभावनास्ती तेसां चे तसी जाथवा एवं कते यंतु एसां चेसी रजो गुनस प्रभावनास्ती तमो गुनस प्रभावनास्ती अथच तपो ज्यान वलेन ए तपो ज्यान वलेन एसां त्रिकालं अर्थात त्रिकालस्य ज्ञानम एशाम वर्तते अथचा यश्य एशां ज्ञानम अभ्याहतम अर्थात अबाधितम एशां ज्ञानम बाधितम नास्ति एवं भूताहा आपताहा शिष्टाहा भवंती वाक्यम तेसाम वाक्यम संसयम तैही उच्चरितह यह सब्दहा सह अवस्यमेव प्रमानत्तम भजती आताहा यदि अस्माकम रिशायहा अस्माकम रिशीनाम या अस्माकम रिशिभिही यद वाक्यम उच्चरितम तच्च वाक्यम तद वाक्य जन्ने वाक्यार्थ वोधा संसयात्म कहन भवती चेत तस ज्ञानम प्रमान्यम यदि एवं सरवैही एकमत्येन अईकमत्येन स्विक्रियते चेत तदा भगयवान भास्यका रहा यदि एवं कथयती यद सादुसब्द प्रयोगे धर्मह सादुसब्द प्रयोगे धर्मह सादुविर्भासितव्यम नापसबदैही तरी यदि ते कथयंती यद सादुसब्द प्रयोगे धर्मह तरी रिशिनाम बचनम बरतते सादुसब्द प्रयोगे धर्मह तेसाम यद बचनम तच्च संसय रहितमस्ती अर्थाद तेन बचनेन यहा बोधा यस्य ज्ञानम भवती तच्च ज्ञानम या तश्मिन ज्ञाने संसय अस्थानम एवरास्ती एव मेव एका सब्दा सम्यग्याताह सुष्टु प्रयुक्ता स्वर्गे लोकेचा कामधुग भवतीती यदि बचनम बरतते तदा इदंच बचनम असंसय अर्थ संसय रहितम बरतते एवं सती अवस्य मेव महर्शिपाणिनि रित्या भास्म पतंजलि रित्या अवस्य मेव इदम शुईकरतब्यम यद धरमस्य अवाप्तिही धरमस्य लाभाः वयाकरणानाम सादुसब्द ज्ञाना सादुसब्द प्रयोगे एव भवती धरमस्य लाभाः अनुमानेन नभवितुम सकनोती इदमेव तात्परियं बरतते कारिका द्वयस्यती अतहा अध्य अत्रैवो विरमामी भवतारं समेशां करते धन्यवादाह पुनाः भगवतक्रपया श्वः यथा समयम उपस्तितो भविश्यामी तावत करते भवतारं समेशां भूरिशः धन्यवादाह भवंतह माम सुर्तवंतह अधजा यदा कदापि हम पाठःतो मुपस्थितो भवामी भवंतह प्रायः अहम पस्यामी आगताह संती तदर्थं पुनह पुनहा हम धन्यवादान वितीर्य कार्तज्यं विभर्मी नमो नमा